मैं आपकी फ्रेंड वर्शा फ्रेंड साग ऐसंविडियोicting जी की एक्षी स्थ करता है अलिवर्शा से लिए न इसे पर लें परीजिए कीरिया फर्स्ट कोशन है सक संबत कप प्रारम किया गया तो फ्रेंट सक संबत कप प्रारम किया गया था 78 EC में नेक्स्ट कोशन है कुशान शाशक कनिश्क का राजविशे कब हुआ तो फ्रेंट इसका राजविशे कब हुआ था 78 EC में नेक्स्ट है विक्रम संबत का प्रारम हुआ तो ये हुआ था 57 इस्वापूर में ठीक है नेक्स्ट है गांधार कला शेली एक संसलेशन है तो फ्रेंड्स किसका संसलेशन है ये है भारतिय तथा युनानी कला का संसलेशन नेक्स्ट है मिलिन्द पन्हो है तो फ्रेंड्स ये कोशन बहुत पूछा जाता है मिलिन्द पन्हो क्या है तो ये पाली ग्रंथ है नेक्स्ट है हेलियोदोरस का बेसनगर इस्तम संबंदित है तो फ्रेंड्स ये संबंदित है वसुदेप से उसके बाद नेक्स्ट आता है को प्राचीन काल में भारत्बार आक्रमण के संदर में कौन सा सही कलानुक्रम है? तो सबसे पहले थे यूनानी, उसके पाद शक्का है और उसके आद आया कुशान. Next है, कुशान काल में सबसे अधिक विकास हुआ है किसका? तो फ्रेंड्स वो हुआ है, वास्तु काला का सबसे अधिक विकास हुआ है. उसके बाद कॉशन है, कनिश्क के समकालिन कौन थे? तो उसके समकालिन थे नागारजुन, अश्वघोश और वसुमित्रू. ये तीन थे कनिश्क के समकालिन, ठीक है? भारत में सर्वप्रधम स्वण मुद्राय चलाने वाले शाशक कौन थे? तो वो थे भारती है, यूनानी. उसके बाद कॉशन है, किस वन्स के शाशकों अग्रहार? यानि कि कर मुक्त ग्राम दान की प्रथा शुरू की थी? तो ये प्रथा शुरू की थी, साथ वाहन ने. नेक्स्ट है, भारतियों के लिए महान सिल्क मार्क किसने प्रारम कराया? तो फ्रेंड्स, इसका मार्क जो था, वो प्रारम करवाया कनिश्क में. तो यहाँ पे हमारा कनिश्क, इसका अंसर है. नेक्स्ट है कला की गांधा शेली की समय में फलिफूली तो वो कुशाणों के समय फलिफूली फलिफूली का मतलब होता है डबलप हुई विकास हुआ उसका ठीक है नेक्स्ट आते हैं चित्रकला शेली भारतियों ग्रीक यूनानी कला शेली का मिश्रण है उसे कहते हैं तो उसे कहते हैं तो यह देख लीजे गांधार से रिलेटेड अभी दो तीन कुशन्स होने पड़ेते तो यहाँ पे क्लियर हो गया कि जिस शैली में भारतिय और ग्रीक युनानी कला शैली का मिश्रण होता है ठीक है उसे हम गांधार शैली बोलते हैं नेक्स्ट है भारत सरकार द्वारा प्रियोग किये जाने वाले सक सम्मत का प्रियोग किया था किस ने तो वो किया था कनिश्क ने उसके बाद कॉशन है प्राचीन संस्क्रत ग्रंथो में यवन प्रिय शब्द ध्योतक है ध्योतक मतलब एक तरह से हम बोल सकते हैं कि उसका चि के को चलाया था next question पर आते हैं friends इसे आप note कर लीजे विविन दर्शन एवम उनके प्रतिपादक तो न्याय दर्शन के हैं गौतम रिशी गौतम वैशेशिक दर्शन के हैं कणाद उसके बाद आता है सांखे दर्शन जो कि हमारा सबसे प्राचीन दर्शन है तो एक question भी ऐसे इसे पूछा जा सकता है कि सबसे प्राचीन दर्शन कौन है तो वो है हमारा सांखे दर्शन ये है कपिल मुनी का उसके बाद है योग दर्शन तो ये है पतंजली का उसके आत लोकमत यानि कि चावार्ख है हमारा चावाक का ये बहुत पूछे जाते है दर्शन शास्त्र औ आपको इनके नाम पता होने चाहे, तो आप इनका अच्छे से रिवीजं कर लिजेगा भारत का नेपॉलियन किसे कहा जाता है तो friends भारत का नेपॉलियन कहा जाता है समुंद्र गुप्त को नेक्स्ट है प्राचीन भारत के किस वन्ष का शाशनकाल भारत का स्वान यूग कहा जाता है तो ये कहा जाता है कुप्त वन्ष का स्वान का शाशनकाल नेक्स्ट है गुप्त यूग में भूमी राजजस्व की दर क्या थी तो ये थी उपच का छटा भाग उसके बाद आते हैं इलाबाद का अशोक इस्थम किस साशक के बारे में सूचना परदान करता है तो फ्रेंड्स ये सूचना परदान करता है समुंद्र गुप्त की नेक्स्थ है गुप्त काल्म उत्तर भारत का एक महत्पूर्ण पतन था तो वो था तामर लिप्ती जो की तामलूग पश्चिम बंगाल से रिलेटेड है ठीक है नेक्स्थ आते हैं इलाबाद इस थम में किसकी उपलब्दिया उत्तकीर्ण है उत्तकीर्ण का मतलब वहाँ पर लिखी है कि वहाँ पर चिनहित है या फिर हम यह बोल सकते हैं वहाँ पर लिखी हुई है तो वो हैं समुंद्र गुप्त की उपलब्दिया ठीक है नेक्स्ट है पहला ग्याद गुप्त शाषक था तो वो थे श्री गुप्त नेक्स्ट है गुप्त शाषको द्वारा जारी चांदी के सिक्के क्या कहलाते थे तो वो कहलाते थे रूपक नेक्स्ट कोशन है हमारा प्राचीन भारत में व्यापारियों का निगम था तो वो था मणी ग्राम नेक्स्ट है गुप्त काल में अपनी आयरविज्यान रचना के लिए जाना जाता है तो ये जाना जाता है शुशुत सहिता चोकी 220 का है यानि की पूर्व का बताते हैं नेक्स्ट है प्रियाग प्रशस्ति किसके सैनने अभियान के बारे में जानकरी देता है तो ये देता है समुन्द्रगुप्त के बारे में नेक्स्ट आते हैं अब यहाँ पर है अभिज्ञान शाकुंतलम की लेखक कौन है तो यह है कालिदास और इनकी कुछ और रचनाई भी है आप यहाँ पर देख लिजिए जैसे कि रगुवंज, कुमार संभव, विकोर वर्शियम, माल विकागनी मित्रम, मेगदूर और रितु संगहार यह कालिद काल का कौन सा शाषक भारत का नेपोलियन कहा जाता है तो यह कहा जाता है समुंद्र गुप्त कुम नेक्स्ट है भारत के लिए समिधान की रचना हेतू समिधान सभा का विचार सवाधम किसने पृस्तुत किया था तो यह पृस्तुत किया था सुराच पार्टी ने 1934 में Next है BR Umbeetkar का सविधान सभा में निर्वाचन हुआ था पस्टिम बंगाल से यानी कि पस्टिम बंगाल से उनों निर्वाचन का जो पच्चा होता है वह से भरा था नेक्स्ट है सन 1946 में निर्मित अंतरिम सरकार में कारेपालक परिशत के सभापती कौन थे तो वो थे जवाराल नहरू अंतरिम सरकार के सभापती गवर्नर्ट जर्नल थे ये नेक्स्ट है भारत को समिधान देने का प्रस्ता समादोरा पारित कब किया गया था तो यह किया गया था 26 जन्वरी 1947 को नेक्स्ट कोस्चन पे आते हैं धारती समिधान की प्रारूप समिति का अध्यक्ष कौन थे तो ये थे भीमराव अम्वीटकरजी नेक्स्ट है भारत सरकार द्वारा राच किया चिन अंगीकरत किया गया तो फ्रेंड्स ये अंगीकरत किया गया था 26 जनवरी 1950 को जो कि मैंने अपने 20-day series में भी आपको discuss किया है ये नेक्स्ट है भारत का समिधान अपनाया गया था तो friends भारत का समिधान अपनाए गए था 26 जन्वरी 1950 को जब से हमारा क्या हम मनाते हैं रिपब्लिक डे मनाते हैं नेक्स्ट है समिधान सभा के चुने हुए स्थाई अध्यक कोन थे तो वो थे स्थाई अध्यक डॉक्टर राजेंद्र प्रशाज ये भी मैंने आपको कॉशन बहुत बार कराये हुआ ये बहुत बार पूछे जाते हैं स्थाई सदस से और आस्थाई सदस से ठीक है 11-दिसम्मर 1946 को नेक्स्ट ने सविधान सवा के परतम बैटक की अद्धिश्ता कि शिन दीदी तो दॉक्टर सचिदान सिन्च आने 9-दिसम्मर 1946 को व्फ्रेंड्स दॉक्टर सचिदान सिन्च आजथाई सदर से भी कहे जाते हैं ठीके? बारत की सविधान सभा में राष्ट्य दोज को सरप्रथम कब सुविकार किया गया तो ये सुविकार किया गया था 22 जुलाई 1947 को बारत की सविधान सभा का गठन कब हुआ था तो सविधान सभा का गठन हुआ था नवंबर 1946 इसवी में नेक्स्ट है भारत की सविधान सवा का प्रथम अधिवेशन कव शुरू हुआ था तो ये शुरू हुआ था 9 दिसमर 1946 को नेक्स्ट है सविधान निर्मात्री परिशत की जंडा समिती के अध्यक्ष कौन थे तो फ्रेंट ये थे जे भी कृपलाने नेक्स्ट है सविधान समाँ में सदस्यों का चुनाव हुआ था तो फ्रेंट प्रान्तिय विधान समाँ द्वारा अप्रत्यक्ष निर्वाचन द्वारा इनका चुनाव किया गया था प्रान्तिय विधान समाँ द्वारा अप्रत्यक्ष रूप से निर्वाचन करके इनका च अनुपात था तब उस टाइम अनुपात रखा गया था 10 लाक नेक्स्ट है भारत का सविधान पूर्ण रूप से त्यार कब हुआ था तो यह हुआ था 26 जन्वरी 1949 को नेक्स्ट है सविधान की रचना हेतू सविधान सभा का विचार प्रिस्तु किस ने किया था तो यह सर्वदल सम्मेलन ने किया था 1946 इसवी में नेक्स्ट कोशन पर आते हैं भारत के धोचगीद जो कि हमारा जंटा गान है कि रचैता कौन थे तो वो थे श्यामलाल गुपता पाडशत रचैता की बात की जारिये फ्रेंड्स confuse मत होना यहाँ पर यहनी पूछा गया कि किसने गाया था रचैता की बात की जारिये next है बारत की सविधान सवा का घठन किसने किया था तो ये cabinet mission योजना की दौरा 1916 की अंतरगत किया गया था next है सविधान सवा में कुल कितने अधिवेशन हुए तो वो 12 अधिवेशन हुए थे total next है सविधान सवा के संग सविधान समिती के अधियक्ष कौन थे तो वो थे हमारे जवाहर लाल नहरू नेक्स्ट आते हैं अब यहाँ पर कॉश्चन है किसने कहा था भारती समिदान अधिक कठोरवा अधिक लचीले के मद्धे एक अच्छा संतुलन स्थापित करता है तो यह कहा था भी आर अंबेट करने नेक्स्ट है भारत के पहले रास्टपती के रूप में डॉक्टर राजिन प्रसाद का चुनाव किया गया था किसके द्वारा तो वो किया गया था समिदान सभाद द्वारा नेक्स्ट है भारती समिदान सभाद के संग्य सक्ति समिती के अध्यक्ष कौन थे तो फ्रेंट्स संग्य समिती के द्ध्यक्ष बनाए गए थे पंडित जवाल नहरूजी को नेक्स्ट आते हैं अब देखें यहाँ पर कॉशन है भारत का संग्य स्वरूप सरवत्म प्रिस्तावित हुआ था तो फ्रेंट्स यह प्रिस्तावित हुआ था 1935 के अधिनियम दौरा नेक्स्ट है भारती समितान की रचना में किसका सरवादे गंभीर प्रवाव है तो वो है भारती सरकार अधिनियम दौरा 1935 में नेक्स्ट है भारती सविधान को सविधान सवादोरा अंगी करत किया गया था तो यह किया गया था 26 नवंबर 1948 को तो फ्रेंड्स यह थे मारे आच्छी कॉश्चंस I hope यहाँ पर आपका रिवीजन हुआ होगा क्योंकि यह सारे कॉश्चंस ही मैं आपको प्रैक्टिस सेट के तुरू या फिर रिवीजन क्लास में या फिर मैंने जो आपकी 20 दे सीरीज के क्लास ले थी उसमें मैं सारे कॉश्चंस करा चुकी हो तो यहाँ से आपका क्या हो गया एक रिवीजन हो गया तो अभी तक नेक्स वीडियो में हम फिर मिलते हैं आप से और भी अच्छी वीडियो के साथ तब तक के लिए टेक के और बाई बाई